नमस्कार दोस्तों, Kar King में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम आज बात करेंगे nexon के facelift वर्जन के बारे में। एग्जैक्टली क्या क्या फीचर्स के साथ आएगी सब इस वीडियो में बता देंगे आज दोस्तों। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए सेल्फ लगाते हैं। तो शुरुआत करते हैं इसके interior से। तो interior में आप देख रहे हैं कि steering wheel same as it is मिलेगा जैसे इसमें है, कलर चेंज होगा no doubt. Infotainment system same as it is मिलेगा। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा वो चेंज होगा, जो गाड़ियों में अभी आ रहा है वही मिलेगा आपको। और जो इसके एसी के कंट्रोल्स होंगे वो टच में दे दी जाएंगे इस बार, ऐसा ही कुछ लुक। और बात कर लेते हैं इसके एक्सटीरियर की। तो आपने कर्व तो देखी होगी, जिसे कर्व ऑटो एक्सपो में दिखाई गई थी। तो same as it is curve जैसा ही इसमें फ्रंट लुक मिलेगा, बस लाइट और डीआरएल चेंज होंगे। एलॉय व्हील कह नहीं सकते क्या आएंगे क्योंकि वो कंपनी ने अभी कहीं भी रिवील नहीं किया है। और इसमें मैं आपको बता दूं, जैसे आप कर्व में देख रहे हैं बोनट सेम स्टाइल में आएगा। डीआरएल या तो सेम ऐसे ही दी जा सकती है या चेंज हो सकती है। डीआरएल और लाइटिंग की प्लेसमेंट चेंज होगी नो डाउट, ग्रिल अलग होगी ये भी, लेकिन जो फ्रंट का लुक है वो ऐसा ही मिलेगा, जैसे कि शेप है बोनट की सेम मिलेगी। और बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इसमें 1.5 लीटर का जीडीआई इंजन इस बार इंट्रोड्यूस होगा। nexon में जीडीआई इंजन आएगा, पुराने वाला 1.2 लीटर का टर्बो वाला पेट्रोल इंजन बंद कर दिया जाएगा। क्योंकि मैं आपको बता दूं इनकी जो प्लानिंग है वो यही है कि ये जैसे आपने टियागो और टिगोर देखी होगी, टियागो को हैचबैक के रूप में उतारा इन्होंने और टिगोर को कूपे कर दिया है। इसी तरीके से nexon का लुक ये चेंज करेंगे, जैसे कि कर्व का लुक है ऐसा करेंगे। तो tatamotors की यही प्लानिंग है कि nexon का facelift launch करेगी वो, और उसी को फिर बाद में 2024 तक एक कूपे लुक दे के उसको कर्व के नाम से लॉन्च कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा कि tata कंपनी की जो सेविंग्स होंगी, मतलब एक ही प्लेटफॉर्म पे गाड़ी बनेगी तो ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा इसको दोबारा से बनाने में, क्योंकि उसी प्लेटफॉर्म को सिर्फ कूपे डिज़ाइन देना होता है, जैसे इन्होंने टियागो नेक्स्ट उसमें टिगोर के रूप में किया था। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। इन्फॉर्मेशन कहीं नहीं मिलेगी गाइस ये वाली। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।